समान नागरिक संहिता को लेकर छिड़ी बहस के बीच संसद के मानसून सत्र की तारीखों का ऐलान हो गया है। इस बार मानसून सत्र के हंगामेदार रहने की संभावना है। इसकी झलक तारीखों के ऐलान के साथ ही दिखने लगी है। मानसून सत्र के ऐलान के बहाने कांग्रेस ने मोदी सरकार पर हमला बोला है और कहा है कि उम्मीद है कि उन मुद्दों पर भी चर्चा होगी जिन पर प्रधानमंत्री मौन हैं। दरअसल संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने मानसून सत्र की जानकारी देते हुए सभी दलों से सदन में सहयोग की अपील की है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा, संसद का मानसून सत्र दो हज़ार तेईस आगामी बीस जुलाई से शुरू होकर ग्यारह अगस्त तक चलेगा। तेईस दिन तक चलने वाले इस सत्र में कुल सत्रह बैठकें होंगी। मैं सभी पार्टियों से सत्र के दौरान संसद के विधायी और अन्य कामकाज में रचनात्मक योगदान देने की अपील करता हूं। प्रहलाद जोशी के इस ट्वीट को रीट्वीट करते हुए कांग्रेस नेता Jairam Ramesh ने लिखा, और हम आशा करते हैं कि जोशी जी इस बात से अवगत होंगे कि सरकार लोगों से जुड़े उन सभी मुद्दों पर चर्चा करेगी जिन्हें विपक्ष लगातार उठा रहा है, उन मुद्दों पर भी जिन पर प्रधानमंत्री पूरी तरह से मौन हैं। वहीं कांग्रेस नेता प्रमोद तिवारी ने कहा कि संसदीय कार्य मंत्री की नीयत पहले ही दिख गई है, वो सदन नहीं चलाना चाहते हैं।
संसदीय कार्य मंत्री जी की नीयत पहले दिख गई कि वो सदन नहीं चलाना चाहते। इतनी ढेर सारी समस्याएं, महंगाई, बेरोजगारी, जिस तरीके से नग्न तांडव कर रही भाजपा खुद सांप्रदायिक माहौल बना रही है, जिस तरीके से भ्रष्टाचार के मुद्दे हैं, और सत्र कै दिन चलेगा, कुल मिला के सोलह सत्रह दिन, जिसमें एक हमारे सदस्य हैं श्री हरिद्वार दुबे जी, उनका निधन भी हुआ है। तो दिन तो कम होते जा रहे हैं। कम दिन में भारत की समस्याओं को कैसे ये कर लेंगे? तो मैं तो पहली बात कहूंगा, इस सत्र को बढ़ाया जाए और कम से कम सरकार सुनिश्चित करे कि उसके सदस्य, जैसा हमने देखा है तेरह मार्च से छह अप्रैल तक, वो व्यवधान उपस्थित न करें। ये लोकतंत्र की हत्या है। लोकतंत्र में कभी नहीं हुआ है कि सरकारी तंत्र, सरकार के सदस्य वो न चलने दें लोकसभा राज्यसभा, पहले वो अपने पर अंकुश लगाए।
मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बताया जा रहा है कि संसद के मानसून सत्र की शुरुआत पुराने संसद भवन में हो सकती है, लेकिन बीच में इसे नए संसद भवन में स्थानांतरित होने की संभावना है। अगर ऐसा होता है तो ये मानसून सत्र नई संसद के उद्घाटन के बाद से आयोजित होने वाला पहला सत्र होगा।